Hello everyone, welcome to Let's Learn It. तो आज के वीडियो में हम compulsory English B. A. semester 1 से एक GRAMMAR का टॉपिक लेंगे और उसके कुछ सेंटेंसेस यहाँ पे सॉल्व करेंगे और इस प्रैक्टिस का आपको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा एग्जाम में। तो इस सेंटेंसेस को सॉल्व करते हुए हम इसके रूल भी समझेंगे कि किस वजह से हम पर्टिकुलर आर्टिकल को वहाँ पे रखते हैं, यानी कि किस वजह से हमने पर्टिकुलर सेंटेंस में वो पर्टिकुलर आर्टिकल रखा है, उसका एज अ आंसर हमने वहाँ पे रखा है। तो यहाँ पे फर्स्ट सेंटेंस है she is eating blank apple. तो यहाँ पे ये जो ब्लैंक स्पेस है वहाँ पे आपको एक आर्टिकल रखना है। ये जो आपको तीन ऑप्शंस दिए गए हैं उसमें से कोई भी एक आर्टिकल रखना है। तो यहाँ पे अब आप क्या सोच के आर्टिकल को चूज़ करेंगे एज अ आंसर। तो कोई भी सेंटेंस में आपको आर्टिकल रखने से पहले अ, ये जो स्पेस दिया गया है ब्लैंक स्पेस, उसके बाद जो वर्ड आता है अ, उसके बेस पे आपको आर्टिकल रखना है। तो यहाँ पे सेंटेंस है she is eating blank apple. तो हमें यहाँ एप्पल के बेस पे आर्टिकल चूज़ करना है एज अ आंसर। तो हमें, हम यहाँ पे अगर चूज़ करना चाहे एप्पल के बेस पे तो कौन सा आर्टिकल आएगा, एन। तो ये एन किस वजह से आया, तो ये जो लेटर, ये जो वर्ड है एप्पल, उसका जो फर्स्ट लेटर है ए, तो उसका साउंड आता है ए। तो रूल क्या है एन का, N, N as a article रखने का रूल क्या है, तो ए ई आई ओ यू, ये क्या है, फाइव वॉवल्स है। तो जिस भी वर्ड में वॉवल्स का साउंड आता हो, कोई भी एक वॉवल का साउंड आता हो, वहाँ पे कौन सा आर्टिकल आता है, तो एन आता है। तो आप ये बात ध्यान में रखना नेक्स्ट टाइम कि जिस भी वर्ड में वॉवल का साउंड आता हो वहाँ पे An आर्टिकल आएगा। और एक बात आप ध्यान में रखना कि यहाँ पे लेटर, अ, मैटर नहीं करता, उसका साउंड मैटर करता है। अ, कभी ऐसा भी होता है कि यहाँ पे जो, अ, लेटर होता है फर्स्ट लेटर वो वॉवल होता है, लेकिन उसका साउंड जो है वो कॉन्सोनेंट का होता है। तो ये जो इस वजह से आप उसमें मिस्टेक मत करना। ऐसे भी आपको सेंटेंसेस पूछे जाएंगे जिसमें फर्स्ट लेटर वॉवल होगा लेकिन उसका साउंड जो है वो कॉन्सोनेंट का होगा। तो जब भी आप उसका आंसर चूज़ करें उससे पहले आपको उस वर्ड को बोलना है, उसको प्रोनाउंस करना है कि उस, अ, वर्ड का साउंड क्या आता है, कॉन्सोनेंट का आता है या फिर, अ, वॉवल्स का आता है। उसका जो फर्स्ट लेटर होता है उसका आपको साउंड चेक करना है। तो यहाँ पे हम, हम जब एप्पल बोलते हैं तो वहाँ पे साउंड आता है ए का, तो यहाँ पे वॉवल का साउंड आता है, इसलिए जिस भी वर्ड में वॉवल का साउंड आएगा वहाँ पे हम, अ, एन को एज अ आर्टिकल रखेंगे एज अ आंसर। तो आई होप आप An आर्टिकल रखने का रूल समझ गए होंगे। एन अब से कोई भी सेंटेंस में जहाँ पे एन एज अ आंसर आता होगा वहाँ पे आप उसका आंसर सही दे पाएंगे इस रूल को समझने के बाद। नेक्स्ट सेंटेंस है Aman has blank ball and blank bat. तो यहाँ पे कौन सा आर्टिकल आएगा? तो यहाँ पे जो बॉल है उसमें कोई वॉवल का साउंड नहीं आता, तो यहाँ पे एन का रूल लागू नहीं पड़ता, तो आप एन को हटा दीजिए। उसके बाद यहाँ पे बॉल कोई पर्टिकुलर चीज़ नहीं रखी गई, तो उसके लिए द का भी रूल लागू नहीं पड़ता, तो यहाँ पे हम रखेंगे a. Aman has a ball and a bat. तो थर्ड सेंटेंस है Aman has blank ball and blank ball is red. तो यहाँ पे कौन सा आर्टिकल आएगा? तो यहाँ पे जो सेकंड सेंटेंस था वहाँ पे बॉल बोला गया है, बट उसके बाद बॉल के बारे में बात नहीं हुई, दूसरी चीज़ के बारे में बात हुई है। तो बॉल के बारे में पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन नहीं दी गई, तो बॉल यहाँ पे एज अ जनरल हो गया। तो नेक्स्ट जो सेंटेंस है वहाँ पे बॉल जो है वो पर्टिकुलर हो जाता है। क्यों? बॉल बोला गया, उसके बाद बॉल कैसा है, तो बॉल रेड है, यानी कि पर्टिकुलर रेड बॉल के बारे में बात हो रही है। तो जिस भी सेंटेंस में कोई भी एक वर्ड दो बार आता है, मीन्स भी कोई भी एक चीज़ की दो बार बात होती है, उस सेंटेंस में हमेशा दूसरी बार उस वर्ड के आगे, अ, द आर्टिकल आएगा। तो फर्स्ट अमन हैज़, तो यहाँ पे आएगा ए, ए बॉल एंड उसके बाद द आएगा, द बॉल इज़ रेड। तो कोई भी सेंटेंस में कोई भी एक वर्ड के, एक वर्ड का यूज़ दूसरी बार होता है, यहाँ पे दूसरी बार यूज़ हुआ है, तो उसके आगे हमेशा द आर्टिकल आएगा। ये बात आप ध्यान में रखना। Next sentence, give me blank umbrella. तो यहाँ पे जो, अ, ब्लैंक स्पेस है उसके बाद जो वर्ड है वो है अम्ब्रेला। तो अम्ब्रेला में कौन सा साउंड आता है? यहाँ पे यू है, वो वॉवल तो है ही, लेकिन यहाँ पे यू का साउंड नहीं आता, ए का साउंड आता है और ए भी वॉवल है, इसलिए जहाँ पे वॉवल का साउंड आता है वहाँ पे हमें सोचने की ज़रूरत नहीं है अब, और हम सीधा रख देंगे एन। तो यहाँ पे आएगा an article, give me an umbrella. Next sentence, Ayan is blank honest man. तो यहाँ पे जो ब्लैंक स्पेस है उसके बाद वर्ड आता है ऑनेस्ट। तो यहाँ पे आप एच को देख के यहाँ पे आपको आर्टिकल नहीं रखना, वर्ड को आपको प्रोनाउंस करना है, उसको बोलना है और फिर चेक करना है कि कौन से, अ, लेटर का साउंड आता है। तो यहाँ पे कौन सा साउंड आता है? अयान इज ब्लैंक ऑनेस्ट। तो यहाँ पे साउंड आता है ओ का। यहाँ पे एच जो है वो है साइलेंट, तो यहाँ पे एच साइलेंट है इसलिए ओ का साउंड आता है, और ओ किस में आता है? वॉवल में। तो यहाँ पे साउंड आता है वॉवल का, इसलिए जहाँ पे वॉवल का साउंड आता है वहाँ पे आएगा एन।
तो an is an honest man. तो यहाँ, यहाँ से इस सेंटेंस पे एक बात ध्यान में रखना कि जहाँ पे भी ऑनेस्ट वर्ड आएगा वहाँ पे हमेशा ही एन आएगा। तो इस तरह के सेंटेंस जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस है they return after blank hour. तो यहाँ पे ये जो वर्ड है आर, तो उसमें एस जो है वो साइलेंट है, उसकी वजह से ए का साउंड आता है, इस वजह से यहाँ पे वॉवल का साउंड आता है, तो यहाँ पे ए आर्टिकल आएगा, they return after an hour. Next sentence है blank sun moves around blank earth. तो यहाँ पे ब्लैंक स्पेस के बाद आता है सन। तो सन क्या है, एक ही चीज़ है इस वर्ल्ड में, तो दुनिया में जो भी चीज़ एक है उसके आगे हमेशा ही द आर्टिकल आता है। तो यहाँ पे हम रखेंगे the. The sun moves around, और अर्थ क्या है वो भी दुनिया में एक ही है, तो जो भी चीज़ दुनिया में एक ही होती है उसके आगे हमेशा ही द आर्टिकल आता है। तो यहाँ पे हमें ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। तो the, uh, sun moves around the earth, तो यहाँ पे दोनों ही ब्लैंक स्पेस में आएगा the. Then English is blank easy language. तो यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे है इजी। तो जब हम इजी बोलते हैं तो वहाँ पे वॉवल का साउंड आता है, तो वॉवल का साउंड आता है इसलिए आएगा an. English is an easy language. Next sentence है Shraddha is one of blank best students. तो जहाँ पे भी, अ, ब्लैंक स्पेस के आगे, अ, डिग्री का यूज़ होता है, सुपरलेटिव कंपेरेटिव डिग्री का यूज़ होता है, वहाँ पे क्या आएगा, हमेशा ही द आएगा। तो जहाँ पे भी डिग्री का यूज़ होता है तो वहाँ पे आएगा the. Shraddha is one of the best students. Next sentence, he has blank big car. तो यहाँ पे बिग, यहाँ पे कोई वॉवल का साउंड हमें चेक करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे कोई भी वॉवल का साउंड नहीं है। एंड उसके बाद यहाँ पे कोई ये बिग है वो कोई पर्टिकुलर में नहीं आता, तो यहाँ पे बिग किसमें आता है, तो यह जनरल में आता है। यहाँ पे द का रूल नहीं लागू होता, ना ही एन का रूल लागू होता है, इसलिए यहाँ पे हम रखेंगे a. He has a big car. Next sentence, she is blank university student. तो यहाँ पे स्टूडेंट है, तो इस ब्लैंक स्पेस के बाद आता है यूनिवर्सिटी। तो इस वर्ड में फर्स्ट जो लेटर है वो वॉवल है, लेकिन इस, अ, वर्ड में वॉवल का साउंड नहीं आता, इसलिए यहाँ पे वॉवल का साउंड नहीं आता, इसलिए यहाँ पे हम रखेंगे a. She is a university student. उसके बाद आता है blank Ramayana is blank holy book. तो यहाँ पे एक बात ध्यान में रखना कि किसी भी धार्मिक पुस्तक के आगे हमेशा द आर्टिकल आएगा, तो हमें वो सोचना नहीं और रख देना है। The Ramayana is blank holy book. तो यहाँ पे आ, क्या आएगा? ए आएगा। क्यों? यहाँ पे एच एच जो है वो साइलेंट नहीं है, तो इस वजह से यहाँ पे आएगा, एच का साउंड होता है, इसलिए यहाँ पे आएगा a. The Ramayana is a holy book. So I hope students ये वीडियो, ये प्रैक्टिस आपके लिए हेल्पफुल रहेगी एग्ज़ाम में। अगर ये आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताइए, ताकि हम दूसरे टॉपिक के बारे में भी प्रैक्टिस कर पाए। So thank you, thank you for being here.